Hello dear students, welcome to Anup sir maths. आज हम बात करने वाले chapter number 14 surface areas and volumes. देखो इस चैप्टर को अगर आपको अच्छे से समझना है, पढ़ना है, वैसे तो आपने पढ़ लिया होगा, बट अगर आप मेरे से पढ़ना चाहते हैं तो मैं आपको एक ही सलाह दूंगा, आपको विजुअलाइजेशन आना चाहिए कि अगर मैं कोई बात यहाँ पे तुम्हें बता रहा हूँ तो उसके दिमाग के अंदर, मतलब दिमाग में तुम्हारी फोटो बननी चाहिए। जैसे मैंने रूम बोला तो रूम एक Cuboid होता है, ये आपको पता होना चाहिए, तो रूम बन जाना चाहिए दिमाग के अंदर। उसमें चार दीवार होती हैं, फोर वॉल्स होती हैं, छत होती है, बेस में होता है, मतलब फर्श होता है, ऐसा दिमाग में बनना चाहिए। तो हमारे को इसमें Surface Area पढ़ना है। Surface Area का मतलब क्या है कि सर अगर एक रूम को हम देखें तो रूम के जैसा कोई बॉक्स हो उसको हम Cuboid बोलेंगे, वैसा ही एक Cube भी होता है। दोनों में डिफरेंस क्या होता है समझेंगे जरूर हम, बट उससे पहले Surface Area का मतलब है अगर एक रूम है उसकी चारों दीवारों को हम टच कर सकते हैं, टॉप सरफेस को मतलब छत को टच कर सकते हैं, फर्श को टच कर सकते हैं, तो ये सरफेस होती है। अब अगर हमसे कोई पूछेगा कि एक रूम में कितनी Surface Area होता है तो तुम बोलोगे सर चार दीवारों का होता है, टॉप का होता है, बॉटम का होता है। अगर मैं तुमसे राइट सर्कुलर Cylinder की बात करूं तो तुम क्या कहोगे सर चारों तरफ से सिलेंड्रिकल शेप है। जैसे बुक को अगर हमने टर्न कर लिया, ध्यान से सुनते रहना, बुक को अगर तुम लोगों ने टर्न किया तो बुक को चारों तरफ से टच कर सकते हो, उसको बोलते हैं कर्व्ड Surface Area. बुक के फ-, बुक को अगर हम टर्न करते तो नीचे एक सर्किल बनता है, उसको टच कर सकते हैं। हाँ, बुक को टर्न करने के बाद अंदर से फिल नहीं होगा वो, बट अगर वैसी शेप और अंदर से फिल हो तो नीचे से टच कर सकते हो। पानी की बोतल देखी हुई है, है ना, वो वाली है ना, नीचे से टच कर सकते हैं, ऊपर से भी टच कर सकते हैं। तो टोटल Surface Area और एक लेटरल Surface Area. बट, अ, अगर जहाँ पे Surface Area थोड़ा घुमा हुआ होता है उसको बोलते हैं कर्व्ड Surface Area. उम्मीद करता हूँ इतनी बातें समझ में आ रही होंगी तुम्हारे को। मतलब क्या है, हमें Surface Area का मीनिंग समझना है और उसके अंदर कितनी जगह आ सकती है। तो वॉल्यूम का एक बेसिक फॉर्मूला होता है कि जितना बेस एरिया होता है, अगर एक रूम में आप पानी फिल करना चाहो तो रूम जैसी तुम्हारी पानी की टैंक होती होगी, घर पे अंडरग्राउंड होती है ना, छत पे भी हो सकती है, मैं ये नहीं बोल रहा अंडरग्राउंड ही हो, बट उसको अगर हम देखें तो पहले फर्श फिल होता है पानी का, फिर वही पानी ऊपर तक फिल हो रहा आता है। तो बोल सकते हैं कि बेस एरिया जितना होगा वो बेस एरिया हाइट तक फिल होता है। बट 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 ये तभी काम करता है जब बेस एरिया जैसा होता है वैसा ही टॉप एरिया होता है। अगर दोनों चेंज हो गए, जैसे फॉर एग्जांपल एक ऊपर वाला सर्किल इतना बड़ा है और नीचे वाला सर्किल इतना बड़ा है, तो दोनों में दिख रहा है थोड़ा सा चेंज आ रहा है, तो यहाँ पे हम नहीं बोल सकते कि ये फॉर्मूला काम कर जाएगा। जैसे किसमें काम नहीं करेगा, कौन में ये काम नहीं करेगा अपना। बट बेसिक फॉर्मूला ये होता है कि फर्श है वो हाइट तक फिल तो होता ही है, वो डिपेंड करता है शेप कैसी है। अगर शेप स्ट्रेट है, रूम Cube में अप्लाई हो जाएगा, Cuboid में अप्लाई हो जाएगा, Cylinder में अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक तो हम सीख लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ तुम्हारे को बेसिक आता होगा। तीन मिनट मैंने भी तुम्हारी ले ली बेसिक समझाने में, बट अब जरूर समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Cuboid की। Cuboid में हमारे को टोटल Surface Area पढ़ना है, लेटरल Surface Area पढ़ना है। लेटरल को एरिया ऑफ फोर वॉल्स भी बोल सकते हैं। यहाँ पे बेसिकली हमारे यहाँ पे गिवन भी है डायगनल, डायगनल का मतलब है एक रूम में सबसे बड़ी लकड़ी कितनी दूरी रख, अ, कितनी बड़ी रख सकते हो। तो तुम कहोगे एक रूम के एक साइड के बॉटम से दूसरे साइड के ऊपर तक, एक साइड के बॉटम से दूसरे साइड के ऊपर तक, तो इस कोने के बीच में सबसे बड़ी लकड़ी आएगी। अब ये मत पूछना सर कैसे लेके जाएंगे उसको रूम के अंदर। हाँ ये पॉसिबल है अगर एक कोने में तुम्हारा रूम का गेट है तब तो पॉसिबल है, अदरवाइज थोड़ा पॉसिबल नहीं है। और वो भी गेट नहीं होना चाहिए उसके अंदर, है ना, दीवार एकदम कोने पे होगी तब पॉसिबल है, अदरवाइज पॉसिबल नहीं है। बट समझने के लिए हमें समझना पड़ेगा। तो पहले मैं बात करता हूँ एक Cuboid की। तो उम्मीद करता हूँ तुम्हें Cuboid पता होगा, इस टाइप से होता है, रेक्टेंगल बने होते हैं चारों तरफ, ठीक है। अब होता क्या है, ध्यान से सुनते रहना, मैं ज़्यादा डीपली नहीं बनाऊंगा क्योंकि मुझे पता है तुम बोर हो जाओगे। ये इसकी लेंथ है, ये ब्रीथ है और ये इसकी हाइट है। तो अगर मैं इस साइड में बात करूं तो इस साइड में हाइट और ऐसा एक बॉक्स है, मुझे ऐसा दिखेगा, उम्मीद करता हूँ। तो एक में हाइट होगी और एक में बेस होगा। अगर मैं बात करूं इस साइड वाले की तो भी ऐसा ही दिखेगा मुझे, जिसमें हाइट होगी और बेस होगा, ब्रीथ, सॉरी बेस नहीं ब्रीथ, हाइट और ब्रीथ होगा। ओके, आपने कहा सामने से देखें तो कैसा दिखेगा, मैंने कहा सामने से देखोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा। बोले इसमें क्या है, मैंने कहा हाइट है और लेंथ है। अच्छा, तो बैक साइड से इस साइड से देखेंगे तो, तो भी मैंने कहा ऐसा ही दिखेगा। बोले ओके। मैंने कहा टॉप सरफेस कैसा दिखेगा, ये जो टॉप है ये कैसा दिखेगा, तो आपने कहा टॉप सरफेस कुछ ऐसा दिखने वाला है जिसमें लेंथ और ब्रीथ है। अच्छा, ये डिफरेंट होता है, मतलब जब किसी चीज को सामने से देखते हैं तो उसकी हाइट दिखती है प्लस उसकी लेंथ दिखती है। ध्यान से सुनते जाना भाई, मैं फिर तुम्हें कह रहा हूँ विजुअलाइज करना नहीं आया तो समझ में नहीं आया, ठीक है, मेरी गलती नहीं है, फिर मेरे को मत और कमेंट करके जाना कि सर समझ में नहीं आया आप क्या समझाना चाहते थे, ठीक है ना। तो लेंथ ब्रीथ ऊपर वाले में, तो बेस में भी लेंथ और ब्रीथ होंगी, एल इंटू बी एरिया निकालने के लिए, क्योंकि रेक्टेंगल या स्क्वायर ही बन सकते हैं। कब बन सकते हैं स्क्वायर? जब लेंथ और ब्रीथ इक्वल हो तब बन सकते हैं, ठीक है। नाउ अब अगर हम इसकी टोटल Surface Area की बात करें तो छह दीवारें हैं, चारों साइड में है, चार तो एक ऊपर है एक नीचे है। तो अगर मैं इस साइड वाले की बात करूं तो B H H into B बोल सकता हूं, तो उधर भी एच इंटू बी तो टू टाइम कर देते हैं, plus two time L into B, ये कौन सा है, फर्श है और, और टॉप सरफेस आ गया, plus two time H B. इन तीनों में से टू कॉमन ले लोगे तो फॉर्मूला बन जाएगा two L B plus B H plus H L. याद करने का तरीका, L B H, length breadth और हाइट, तो पहले एल बी फिर बी एच और फिर एच एल, ऐसे याद रख सकते हो। अब बात करें अगर चार दीवारों की, तो चार दीवारों में कौन नहीं आएगा, टॉप सरफेस नहीं आएगा और बॉटम सरफेस नहीं आएगा। टॉप में कौन है भाई, एल बी, बॉटम में भी कौन है, एल बी, तो एल बी हटा दो, ये एल बी मैंने काट दिया। देखो मैं कोई यहाँ पे नोट्स नहीं बनवा रहा हूँ, समझा रहा हूँ। एल बी मैंने हटा दिया तो क्या बचा मेरे पास, two H B plus two B H, है ना, ये बचा। नहीं यार कुछ तो गलती कर दी, एच बी एच एल, हाँ यहाँ पे एल आएगा ना, एल एल एच लिख दो, ठीक है, यहाँ पे सही है। तो मैंने कहा यार, अ, टू एच बी कौन सा है, तो तुमने कहा लेफ्ट राइट वाला, मैंने कहा very good. Two L H कौन सा है, फ्रंट और बैक, समझ पा रहे हो, फ्रंट और बैक, फ्रंट और बैक और लेफ्ट और राइट।
ना अब हमने देखा सर इन दोनों में से टू और एच कॉमन ले लेते हैं तो एल प्लस बी बचता है। तो आपने पढ़ा है two L plus B into H, हाँ सर ये पेरीमीटर होता है और ये हाइट होता है, तो पेरीमीटर इंटू हाइट से याद रख सकते हो, अदरवाइज तुम कॉन्सेप्ट वाइज भी याद रख सकते हो। Two L plus B into H. फिर हम डायगोनल की बात करें तो बहुत ईजी है, डायगोनल में आ जाता है under root L square plus B square plus H square. Formula याद कर लेना यार ये तो, ठीक है। अब अगर मैं इसकी वॉल्यूम की बात करूं, ध्यान से देखना, वॉल्यूम मैंने तुम्हें कहा था बेस एरिया इंटू हाइट होता है, याद है या भूल गए? अभी अभी बताया था आपने, कहा याद है। मैंने कहा बेस एरिया, बेस मतलब फर्श कैसा होगा, बोले फर्श में तो एल और बी होते हैं, मैंने कहा very good, into height H, तो ये हो जाएगा एल बी एच। अब देखो इसमें तीन चीजें मल्टीप्लाई हो रही हैं, सेंटीमीटर मल्टीप्लाई होगा तो सेंटीमीटर क्यूब आएगा ना, बाकी सब में एरिया की बात कर रहा है तो स्क्वायर में ही आएगा, ठीक है ना। और डायगोनल हमेशा सेंटीमीटर में आएगा क्योंकि प्लस हो रहा है एल स्क्वायर बी स्क्वायर और एच स्क्वायर, है ना। वापस स्क्वायर रूट करोगे तो वापस से स्क्वायर हट जाएगा सेंटीमीटर का, तो सेंटीमीटर ही बचेगा। तो लेंथ हमेशा सेंटीमीटर में, क्योंकि डायगोनल एक लेंथ होती है। नाउ अगर मैं तुमसे एक बात पूछूँ, अ, मुझे थोड़ी, अ, टाइम लेट हो रहा है, रात हो रही है, तो उबासे आ रहे हैं ना, तो घबराना नहीं है ना। मुझे एक बात बताओ, मैंने तुम्हें फॉर्मूले समझाए क्यों? मैं भी डायरेक्ट भी लिख सकता था ना, फटाफट रिवीजन करवा सकता था, बट मैंने कॉन्सेप्ट समझाने पे इसलिए डिपेंड किया क्योंकि हम rd Sharma पढ़ रहे हैं, वहाँ पे जरूरी नहीं है कि डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आएगा। कहीं पे भी उसने हमें घुमाने की कोशिश की तो हमें कॉन्सेप्ट पता होगा तो हम समझ लेंगे उस बात को, ठीक है। जैसे मान लो मैं तुम्हें एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ, एक रोड है, ध्यान से देखना, एक घर का फर्श है, ठीक है, उस फर्श पे 8 सेंटीमीटर तक बारिश हुई, ध्यान से सुनना, एक फर्श है जिस फर्श की लेंथ 12 और 6 सेंटीमीटर है, उस फर्श पे 8 सेंटीमीटर बारिश हुई, तो बताइए पानी कितना इकट्ठा हुआ। अब यहाँ पे किसको पता चल रहा है कि डायरेक्ट फॉर्मूला लग रहा है? नहीं समझ में आ रहा, बट कौन सा समझ में आ रहा है कि सर फर्श मतलब ये बेस एरिया, इस बेस एरिया में 8 सेंटीमीटर हाइट तक पानी फिल हुआ, ठीक है, तो इसका मतलब हाइट 8 सेंटीमीटर उस पानी की, तो वॉल्यूम निकाल लेते हैं बेस एरिया इंटू हाइट, तो पता चल जाएगा कितना पानी होगा। हाँ वो डिपेंड करेगा लीटर किलो लीटर में पूछ रहा है तो वो हम पढ़ लेंगे ना, घबराने की जरूरत नहीं है। उम्मीद करता हूँ कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। तो फटाफट नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, क्यूब। क्यूब की अगर हम बात करें तो क्यूब ऐसा होता है जिसकी लेंथ और ब्रीथ और हाइट तीनों इक्वल होती है। तो इसका मतलब क्या है कि एक ऐसा रूम है जिसकी लेंथ ब्रीथ और हाइट इक्वल होती है, तो साइड साइड बोलते हैं उसको। तो टोटल 6 सरफेस होती है तो 6 साइड स्क्वायर हो गया। तो टोटल Surface Area 6।
साइड स्क्वायर बोल सकते हैं। लेटरल Surface Area में दो हटा दो तो चार बचेंगी, तो फोर साइड स्क्वायर बचेंगी। और यहाँ पे आप स्क्वायर करोगे A square plus A square plus A square, ठीक है। राइटिंग अच्छी नहीं आ रही है, कई दिनों से हाथ में लिया ना pen. Under root three A square हो जाता है, तो जिसको आप अंडर रूट थ्री ए भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये सेंटीमीटर में आएगा। वॉल्यूम की अगर मैं बात करूं तो बेस एरिया ए स्क्वायर है इंटू हाइट भी ए है। उम्मीद करता हूं नीचे वाला एरिया ए स्क्वायर होता होगा, ठीक है। तो ये ए Cube हो जाता है, बहुत ही सिंपल सा है। इसमें एरिया ऑफ फोर वॉल पूछेगा तो कौन सा लगाओगे, हमेशा लेटरल ही लगाएंगे। क्या लगाएंगे, लेटरल Surface Area. क्लियर है। नेक्स्ट, राइट सर्कुलर Cylinder. बोला राइट सर्कुलर Cylinder कैसा होता है, ऐसा होता है। अबे ना मैं तुम्हें एक होमवर्क देता रहूंगा साथ साथ में, बुक लेके बैठो साथ में, कोई भी एक पेज ले लो, बुक ले लो, कुछ भी, उसको फोल्ड कर लो, तो तुम्हें लग रहा है वो Cylinder बन गया, बोले हाँ। अभी उस बुक की विड्थ को भूल जाना, तो आप बोलोगे अगर मैं उस बुक को वापस ओपन करता हूँ तो बुक ऐसी ओपन होती है, और जब मैं इसको रोटेट करता हूँ, टर्न कराता हूँ, तो ये वाली जो चीज़ें है, नीचे वाला पेज, ये नीचे वाली, ये सर्कल की सरकमफेरेंस बन जाती है। जिस सर्कल की रेडियस are होती है उसकी सरकमफेरेंस टू पाई आर होती है। अगर इस Cylinder की, इस Cylinder की हाइट एच है तो आपकी बुक की हाइट भी एच है, तभी Cylinder बना हुआ होगा। बोले हाँ। तो मैंने कहा अगर मुझे इस पार्ट का एरिया निकालना है तो बुक आपकी रेक्टेंगुलर शेप में है, तो क्या आप उसको बोलोगे two pi r that is length into breadth h, two pi r h. तो इसको बोलते हैं Cylinder का curved Surface Area two pi r h. वापस से बुक को टर्न करो, चेक करो क्या नीचे वाला पार्ट जो घूम रहा है वो सरकमफेरेंस बन रहा है। सरकमफेरेंस का फॉर्मूला टू पाई आर होता है और वो सरकमफेरेंस हाइट तक ही है। अब अगर मैं ऐसी बात करूं कि ऊपर भी आर ही रेडियस है, मतलब एक ऐसा सर्कुलर Cylinder बनाया आपने और राइट बनाया, मतलब स्ट्रेट सीधा ना, और उसकी दोनों रेडियस सेम है, तो अगर हमारे को एरिया ऑफ ईच एंड की बात करें तो ऊपर वाला एरिया और नीचे वाला एरिया, तो मुझे बताओ ऊपर क्या बन रहा है, गोला, जिसको आप सर्कल बोलते हो, गोला मत बोलना यहाँ पे, गोला अलग होता है जिसको Hemisphere बोलते हैं ना। तो सर्कल बन रहा है तो सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर. क्या होता है बेटा, पाई आर स्क्वायर. अरे तो रुक जा भाई, ओ भाई रुक, पाई आर स्क्वायर. तो ईच एंड का एरिया तो पाई आर स्क्वायर हो गया। अब बात करें अगर टोटल Surface Area की, तो मैं इस, आपने बुक को टर्न कर लिया है, मैं उम्मीद कर रहा हूँ तुमने बुक को टर्न किया है। अब मुझे बताओ किस किस पार्ट को टच कर सकते हो। साइड वाले पार्ट को टच कर सकते हो, हाँ, ऊपर वाले सर्कल को टच कर सकते हो, फिल है, ठीक है ना, खुला मत रख, ऐसा मत सोचना कि खुला हुआ है तो सर कैसे टच कर लेंगे, फिल है बेटा वो, ठीक है, नीचे वाला भी फिल है। तो आप ऐसे बोलोगे कि कर्व्ड Surface Area को टच करूंगा प्लस ऊपर वाले Surface Area pi r square, नीचे वाला Surface Area भी पाई आर स्क्वायर. तो curved Surface Area two pi r होता है और एच भी होता है plus two pi r square. दोनों में से टू पाई आर कॉमन ले लेंगे तो two pi r r plus h हमारा फॉर्मूला बन जाता है। ये हमने रट रखा है, ठीक है, उम्मीद करता हूँ तुम लोगों ने बहुत अच्छे से रट रखा है। और इसका यूनिट आता है सेंटीमीटर स्क्वायर या फिर मीटर स्क्वायर या फिर किलोमीटर स्क्वायर, जो भी मिलीमीटर स्क्वायर, कुछ भी आ सकता है, ठीक है। नाउ वॉल्यूम की अगर बात करें तो वही same formula, base area circle, पहले सर्कल नीचे वाला फिल होगा, वो हाइट तक फिल होगा तो इंटू एच, ठीक है। देखो मैं मेरी तरफ से कोशिश कर रहा हूँ कि भाई तुम्हें थोड़ा सा क्विकली रिवाइज करवा दूँ, मुझे पता है तुम पढ़ के आए हो, इसलिए मैं वीडियो को ज़्यादा डीपली नहीं ले जा रहा हूँ। ओके, नाउ नेक्स्ट हम बात करते हैं राइट सर्कुलर Hollow Cylinder. ये क्या होता है? पानी की पाइप देखी हुई है, पानी की पाइप में जितना मटेरियल डला हुआ होता है वो एक Hollow Cylinder बनाती है। जैसे अब अगर, अब अभी आपने अगर बुक को वापस टर्न करके देखा हो, अभी करो अभी वापस, तो तुमने देखा कि सर बीच में एक जगह खाली है, तो उसको बोलते हैं Hollow Cylinder. जो बुक की विड्थ है वो आपकी Cylinder की साइज है, है ना। तो खाली Cylinder है, अभी मैंने उसको कहा था ऊपर से फिल कर लो, बट अभी मैं कह रहा हूँ फिल मत करो, अज्यूम करो कि फिल नहीं है। तो अज्यूम क्या करना है, अभी तो दिख ही रहा है फिल नहीं है, ठीक है ना। तो ये एक Hollow Cylinder है, जितनी आपके बुक में पेज हैं वो चारों तरफ फैले हुए हैं, उसके राउंड बना रहे हैं, तो वो उस Hollow Cylinder की विड्थ है। अब दिक्कत क्या है, ये Hollow Cylinder ऊपर से ऐसा दिखता है, ध्यान से देखते रहना बाबा, ये Hollow Cylinder ऐसा दिखेगा, यहाँ पे पेज लगे हुए हैं आपके, दिख रहे हैं आपको पेज दिख रहा है। अब मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि भाई अगर मुझे इसको टच करना है तो मैं बुक को अंदर से भी टच कर सकता हूँ, बाहर से भी टच कर सकता हूँ, बट ऊपर से देखूँ तो ओनली इसी शेडेड पार्ट को ही टच कर सकता हूँ मैं। ये तो खाली है बापा बेचारा, बीच वाला तो खाली है, इसका मतलब ऐसा पार्ट नीचे भी है क्या? मैंने कहा हाँ, ऐसा पार्ट कहाँ है, नीचे भी है। अरे बात समझ रहे हो क्या रे मेरे भाइयों? आप कहोगे यस भाइयों और बहनों समझो जरूर, ठीक है। तो इतना पार्ट तो मैं ऊपर से भी नीचे से भी टच कर सकता हूँ। अभी मैं ना क्या ज़्यादा डीपली नहीं ले जा रहा इसको यार, मन तो कर रहा है बहुत अच्छे से समझाऊं, बट कैसे समझाऊं, मेरे पास कोई सर्कुलर शेप नहीं है अभी यहाँ पे, ठीक है। होती तो मैं तुम्हें जरूर समझाता, क्लियर है ना। अब मुझे एक बात बताओ, मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि देखो सर, इस अगर ये सेंटर है, इस सेंटर से बाहर वाले सर्कल की अगर मैं बात करूँ तो उसकी, अगर ये सर्किल है और ये बाहर वाला सर्किल है तो इसकी रेडियस है कैपिटल आर, ठीक है, और अंदर वाले की रेडियस है स्मॉल are. तो इन दोनों के बीच में तो मैं ऐसे बोल सकता हूँ बाहर वाले सर्कल में से अंदर वाला सर्कल बाहर निकाल दो, बाहर वाले सर्कल में से अंदर वाला सर्कल बाहर निकालो, तो हमारे पास यही पार्ट बचेगा, एरिया, इतने ही पार्ट का एरिया बचेगा। कितनों को ये बात समझ में आई कमेंट करके जरूर बताना। देखो मैं कलर चेंज करके समझा देता हूँ एक बार। मैंने तुम्हें कहा कि ये आपके पास एक सर्कुलर फील्ड है और अंदर ये वाली है। अब जो बाहर वाला पार्ट है उसको मैं हाईलाइट करता हूँ एक बार, हाईलाइट नहीं होगा भाई ये, ठीक है, मैं कलर ही कर देता हूँ इस पर और ये कर देते हैं। अब मुझे एक बात बताओ, ये आपको पूरा पूरा कलर पार्ट हो गया, ये पूरा पार्ट कलर हो गया। इसमें से अगर इस पार्ट में से अगर मैं ऐसे बोलूँ कि ये वाला पार्ट हटा देता हूँ, दिख रहा है ब्लू ब्लू थोड़ा दिख रहा होगा, थोड़ा ग्रीन ले लेते हैं इसको, ब्लू नहीं लेके येलो ले लेते हैं। अभी तो दिख रहा है। ये वाला पार्ट अगर मैं हटा दूँ।
ये वाला पार्ट हटा दो। तुम्हें नहीं लग रहा क्या कि सर आ, इतना पार्ट हटाने के बाद ये शेडेड पार्ट ही बच रहा है? तो इस अंदर वाले का एरिया क्या होगा बताइए, और बाहर वाले का एरिया क्या होगा? तो आप मुझे बोलोगे सिंपल सी बात है सर, देखो इसमें घबराने की बात नहीं है, बाहर वाले का तो होगा कैपिटल पाई आर स्क्वायर और अंदर वाले का होगा स्मॉल पाई आर स्क्वायर. बताओ ये बात सही है क्या? हाँ, तो एक ऐ-, ऐसा एरिया तो ऊपर भी होगा और एक ऐसा एरिया नीचे भी होगा। हाँ या ना बोल देना बस फटाफट, होगा कि नहीं होगा? आप कहोगे जरूर होगा। तो मैंने कहा एरिया ऑफ ईच एंड तो कुछ ऐसा ही होगा, एक तो ये ऐसा या फिर ऐसा, दोनों एक ही बात है। और इसको थोड़ा और अच्छे से सोल्व करें तो पाई कॉमन ले लेते हैं, capital R square minus small R square, ठीक है। और इसको हम बोल सकते हैं के pi capital R minus small R capital R plus small R. बोल सकता हूँ कि नहीं बोल सकता? ठीक है, ये मेरा क्या है, एरिया ऑफ ईच एंड है। अगर मुझे कर्व्ड Surface Area की बात करनी है तो मैं अभी क्या कर रहा था, बुक को बस बाहर से टच कर रहा था Cylinder में, बट अभी तो मैं अंदर से भी टच कर सकता हूँ और ऊपर का पार्ट भी टच कर सकता हूँ। तो मुझे कर्व्ड में कौन सा लेना है, ओनली बाहर वाला और अंदर वाला। तो कर्व्ड की अगर मैं बात करूँ तो अंदर वाला एरिया क्या होगा, कोई बताए मुझे। तो देखो सर, अभी बुक को अगर अंदर वाले पार्ट के अकॉर्डिंग आप ओपन करो तो सिंपल सी बात है, टू पाई आर एच, ये तो अंदर वाला है ना पक्का, plus two pi capital R H, ये बाहर वाला। तो टू पाई एच कॉमन ले लो तो आर प्लस आर बच जाएगा। ये पक्का सही है क्या? मैंने कहा एकदम सही है, two pi H R plus R. समझ में आया कैसे आया भाई? अंदर वाला पार्ट टच करूँगा टू पाई आर एच, क्योंकि स्मॉल are है अंदर, बाहर वाला पार्ट टच करूँगा तो कैपिटल आर है। अब मुझे अगर टोटल Surface Area निकालना है तो कर्व तो चाहिएगा ही चाहिएगा, प्लस इस एरिया को भी ऐड कर लूँगा। कितने टाइम? टू टाइम। ये क्यों कर रहे हो सर? मैंने कहा एक बार ऊपर वाला एक बार नीचे वाला। तो मुझे कुछ इस टाइप से लिखना पड़ेगा, two pi R H R plus R plus two time pi R square minus pi R square. और इस पूरी लाइन को देखो थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करूँ बच्चा, तो टू पाई आर एच, ये तो सोलह बेचा पहले से ही, plus two pi R plus R and R minus R. अब देखो मैं two pi R plus R, two pi R plus R common ले लूँ, टू पाई एच नहीं है ना, हाँ, आर प्लस आर, तो बचेगा क्या, आर प्लस, ध्यान से देखना, आर माइनस आर है ना, और इसमें R plus R, R plus R, अच्छा इधर क्या है, टू पाई आर भी बचा है और एच भी बचा है, कुछ तो गलती कर रहा हूँ यार मैं, टू पाई आर एच, अच्छा अच्छा टू पाई एच ही होगा ना, आर एच कहाँ से ले आया मैं, सॉरी टू पाई एच ही होगा, तो ये आर हटाओ, यहाँ पे ओनली एच बचने वाला है, टू पाई कॉमन लिया, हाँ H, H plus R minus R, एकदम सही है, ठीक है ना, हो जाता है यार कभी कभी। टू पाई एच, ये रहा देखो, टू पाई आर एच हटा दो यहाँ से, टू पाई एच, क्योंकि यहाँ पे आर नहीं है ना, टू पाई एच है, ओके। टू पाई कॉमन लिया, आर नहीं लिया था, टू पाई कॉमन लिया ओनली, ठीक है, तो इधर से भी टू पाई और आर प्लस आर, समझ में आया, उम्मीद करता हूँ समझ में जरूर आया होगा ना। अब हमारे को अगर वॉल्यूम की बात करें तो आप क्या कहोगे, बेस एरिया इंटू हाइट होता है। बेस एरिया कैसा होगा, ऐसा होगा सर, तो मैं इसे बोल सकता हूँ वॉल्यूम का formula pi R minus R, R plus R into H हो जाएगा। समझ में आएगा, जिसको R square minus R square, book को देखकर मैं थोड़ा इससे रिलेट कर रहा हूँ कि ताकि तुम्हारे को याद रहे यार, कभी तुम ऐसे कह दो आपने कुछ ही बताया था, बुक में कुछ ही लिखा हुआ है, है ना। एरिया ऑफ ईच एंड समझ में आ गया होगा, यही होगा, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट देखो अब आ जाओ, राइट सर्कुलर Cone. Cone क्या होता है सर, ऐसा कोन होता है, सर्कुलर होता है, ऊपर टोपी बनी हुई होती है, इसमें एक रेडियस होती है, एक हाइट होती है, बट दिक्कत क्या है सर, ये वाली लेंथ कौन सी होती है, तो इसको बोलते हैं स्लेंट हाइट। स्लेंट हाइट को एल से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर मैं इसका कर्व्ड Surface Area बात करूं तो ओनली जो चूपली वाला बोलते हैं ना, टोपी का ऊपर वाला हिस्सा होगा घुमावदार, है ना, ओनली ये वाला पार्ट, यहाँ से यहाँ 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 ऐसे इधर भी, ठीक है, ऐसे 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 ऐसे। अब इसको कैसे कैलकुलेट करें, तो इसका सिंपल सा मेरे हिसाब से डायरेक्ट फॉर्मूला रट लो, पाई आर एल, ठीक है ना, क्या होता है पाई आर एल। अब अगर इसमें मैं तुम्हें बात करूं तो यहाँ पे एक राइट कोण बनता है, क्योंकि हाइट और रेडियस राइट एंगल ट्राइंगल बनाती है, तो इसमें राइट एंगल ट्राइंगल का एक कॉन्सेप्ट होता है पाइथागोरस थ्योरम। अगर ये राइट लेंथ है और सॉरी हाइट और रेडियस है और ये हाइट है और ये लेंथ है, तो इसमें हाइपोटेन्यूज में लेंथ है और ये बेस और परपेंडिकुलर हो सकते हैं, तो आप यहाँ से बोल सकते हो एल स्क्वायर की value H square plus R square होगी। ये क्यों पढ़े सर हम, मैंने कहा देख एल एच और आर तीनों ना देकर कोई दो दे दे तो एक एल रिक्वायर्ड हो जाए तो कैसे कैलकुलेट करेगा, तो इस कॉन्सेप्ट को याद रखेंगे तो इजीली एक चीज कैलकुलेट कर सकते हैं अगर दो गिवन है, चाहे वो एल एच गिवन हो तो आर पता कर लेना, एच आर गिवन हो तो एल पता कर लेना। टोटल Surface Area में कर्व्ड Surface Area तो ऐड होगा, प्लस बेस एरिया क्या है पाई आर स्क्वायर. अभी इसमें टॉप एरिया नहीं है क्योंकि टॉप पे तो एक पॉइंट है, वर्टेक्स है ओनली, तो वो एरिया तो बनेगा नहीं। अगर मैं इसकी वॉल्यूम की बात करूं तो इसकी वॉल्यूम वन थर्ड होती है किससे, Cylinder से। अब Cylinder की वॉल्यूम क्या होती है, अगर राइट एंगल Cylinder की देखें तो पाई आर स्क्वायर एच होती है, base area pi R square into H. देखो राइट सर्कुलर Cylinder और राइट सर्कुलर Hollow Cylinder, दोनों में डिफरेंस है। पहली बात तो वो ध्यान से सुनना, रिवाइज करके देख लेना, टाइम लगा है, मुझे भी पता है उसमें थोड़ा टाइम लग गया था समझाने में, बट दोनों में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है बुक को ओपन करके देखो और समझ में आ जाएगा, ठीक है। बुक को मतलब बुक को फोल्ड करके देख लेना। Pi, one upon three pi R square H. Next हमारे पास टॉपिक आता है Sphere. Sphere में एक होता है टोटल Surface Area और एक Surface Area. अब जो गोला होता है, गोला तो टोटल होता है, उसमें ना तो लेटरल होता है ना कुछ और, पूरा एक ही होता है। तो Surface Area बोले या टोटल Surface Area बोले और Sphere बोले तो समझ लेना एक ही बात है, ठीक है। तो टोटल Surface Area four pi R cube होता है, इस, अ, sorry four pi R square होता है। इसका रीजन क्या याद रखना है कि सर अगर एक Cylinder, अ, Sphere के ऊपर अगर हम रस्सी बांधें तो उसी रेडियस का, जिस रेडियस का Sphere है उसी रेडियस के चार सर्किल बना ले तो उन सर्किल में उस रस्सी को फिट कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं अपन। तो इस तरीके से चार सर्किल एक Sphere में फिट हो सकते हैं, या एक Sphere की सरफेस से चार सर्किल बन सकते हैं, ऐसा याद रख लो तो याद हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. अगर मैं वॉल्यूम की बात करूं तो इसकी वॉल्यूम होती है बच्चा four by three pi R cube, four by three pi R cube. थोड़ी हायर लेवल बात है बट उम्मीद करता हूँ रट लेना इसको ना, four by three pi R cube होती है। अब अगर मैं बात करूं आपके पास Hemisphere की, किसकी बात कर रहा हूं, Hemisphere की। अगर Hemisphere की बात करूं तो क्या हो गया, आपने Sphere को काट दिया, ये आपके पास एक Sphere था गोला, इसको काटा, यहाँ से काट दिया, तो ये आपके पास एक कचौली, अ, कचौली को क्या बोलते हैं इंग्लिश में पता नहीं, बट एक, अ, हमारी देसी लैंग्वेज में इसको कचौली बोलते हैं ना, एक बाटकी बोल सकते हो आप, तो ये बन जाती है। अब इसमें क्या हुआ देखो, कर्व्ड Surface Area भी है और एक तो ऊपर भी एक एरिया ऐड हो गया ना, ऊपर से देखो तो इसको मैं अगर बंद कर दूँ तो, तो ऊपर से भी आ गया और तीनों तरफ भी आ गया। तो इसमें एक तो वर्ड हो गया Surface Area, एक हो गया टोटल Surface Area. तो इस Surface Area, अगर इसमें Surface Area बोल रहा है तो टोटल मत समझ लेना भाई, Sphere में टोटल समझ सकते हो, Hemisphere में नहीं। तो Sphere में क्या होगा, टू पाई आर स्क्वायर, मतलब ये बाहर वाला कितना है टू पाई आर स्क्वायर, और टोटल की बात करें तो two pi R square plus pi R square, एक कौन सा हो गया, ये जो पार्ट कटने के बाद आ गया था ना ये, तो ये हो गया three pi R square. Volume की अगर बात करें तो पहले होती थी four by three pi R cube, उसका डिवाइड कर दो टू से तो बन जाएगी two by three pi R cube. ये हमारे पास एक वॉल्यूम हो जाती है। और ये हमारे टॉपिक है। एक लास्ट टॉपिक बचा है spherical shell. Spherical shell concentric circle देखे हुए हैं, उस टाइप से होता है, और इसमें भी आउटर और इनर रेडियस होती है। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं, छोड़ दो इसको, पढ़ना चाहो तो समझा देता हूँ। देखो आउटर Surface Area बाहर वाला तो भाई कैपिटल आर स्क्वायर हो जाएगा, four pi R square, sphere जैसा होता है तो ऑब्वियसली बाहर जैसा वैसा ही बनेगा। भाई ऐसा कह रहा है कि एक गेंद देखिए, गेंद है ना, प्लास्टिक एक गेंद होती है, उस गेंद के चारों तरफ कवर होता है, अंदर खोखली होती है, उस टाइप की बात कर रहा है, ठीक है ना। तो इसने कहा वॉल्यूम कितनी होगी इसमें जो मटेरियल होगी, तो मैंने कहा वॉल्यूम इसमें यहाँ पे देखो four by three pi R cube होती है, उसमें होती है four by three pi capital R cube, मतलब बाहर वाले की माइनस अंदर वाले की, मतलब अंदर खाली होता है। मैंने कहा हाँ भाई, आपने एक गोला बनाया और उसके अंदर एक और गोला बनाया, इतने में मटेरियल डाला हुआ है, देखो Hollow Cylinder पड़ा था ना उसी की तरह। अब ये पार्ट खाली है, ये इतना पार्ट है, क्या खाली है, कैसे पता करेंगे? कैपिटल आर वाले में से माइनस कर दो स्मॉल are, तो उस इसका हिसाब से हम इसको याद कर सकते हैं। 25 मिनट लगे मेरे को इस टॉपिक को समझाने में, आपको रिवाइज करने में ओनली 15 मिनट लगने वाले हैं, क्योंकि आप डबल स्पीड से इसको देखेंगे तब। तो कॉन्सेप्ट मेरे हिसाब से मैंने सारे समझाने की कोशिश की। नेक्स्ट हम इसके बाद इसके एग्जाम्पल्स करेंगे, जितने भी एग्जाम्पल्स हैं, और फिर हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना, कोई डाउट रह गया हो कमेंट कर सकते हो। Thank you, have a nice day.